आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आपने Solar Panel को Proteus में ऐड करना है। तो उसके लिए आपके पास एक एक्सटर्नल लाइब्रेरी होनी चाहिए। लाइब्रेरी आप कहाँ से मिलेगी, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से जाके आप लाइब्रेरी डाउनलोड कर लें। एक जिप फाइल है, इसको आप डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद अनजिप करें या एक्सट्रैक्ट हेयर पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर दें। उसके बाद आपके पास ये फोल्डर आ जाएगा, इसको ओपन करें। इसमें यहाँ पर दो फाइल है, इन दोनों को आपने कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आप वहाँ पर जाएंगे जहाँ पर आपके पास Proteus सेवन इंस्टॉल्ड है। तो वो आपको कहाँ से मिलेगा, आप यहाँ से सर्च कर लें Proteus को, और सर्च करने के बाद आप Proteus के आइकन के ऊपर राइट क्लिक करके ओपन फाइल लोकेशन पे जाएं और उस पे जाके एक स्टेप बैक आएंगे Proteus के मेन फोल्डर में, इसके यहाँ पर क्लिक करेंगे आप। और उसके बाद यहाँ पर आपके पास एक फोल्डर है लाइब्रेरी के नाम से, इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन कर दें। और ओपन करने के बाद जो आपने दो फाइल कॉपी किए वहाँ से, उनको आप यहाँ पर पेस्ट कर दें। मेरे पास ऑलरेडी लाइब्रेरी अवेलेबल है तो मैं रिप्लेस नहीं करना चाहता, मैं डिलीट कैंसिल कर देता हूँ। उसके बाद आप अगर आपके पास Proteus ओपन है तो उसको क्लोज़ करके दोबारा रीओपन कर दें ताकि ये लाइब्रेरीज़ को अपडेट कर सके। और उसके बाद कंपोनेंट मोड पे आके सर्च कर लें Solar Panel को। जब आप सोलर को पैनल को सर्च करेंगे तो आपके पास यहाँ पर Solar Panel मिल जाएगा। क्लिक करें, उसके बाद ओके कर दें और इसको कहीं पर भी स्क्रीन में रख दें। और आप इसकी वोल्टेज भी चेक कर सकते हैं, करंट भी चेक कर सकते हैं। कैसे आप चेक करेंगे, यहाँ से मैं डीसी वोल्ट मीटर उठाता हूँ और इसको आप यहाँ से कनेक्ट कर दें, यहाँ पर भी कनेक्ट कर दें। तो उसके बाद मैं इसको रन करता हूँ, आप देख सकते हैं ट्वेल्व वोल्ट इसको आपको दे रहा है। आप इसकी वोल्टेज प्रॉपर्टीज़ यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर वोल्टेज आप इसकी, अगर आप लेट सपोज आपके पास ट्वेंटी वन वोल्ट की है, आप इसे ट्वेंटी वन बना सकते हैं। आप इसकी वोल्टेज मज़ीद भी चेंज कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक। देख सकते हैं ट्वेंटी वोल्ट ट्वेंटी वन वोल्ट की है। इसी तरह आप इसकी वोल्टेज भी चेंज कर सकते हैं और आप इसको कहीं पे भी जहाँ पर आपको ज़रूरत हो कनेक्ट कर सकते हैं। तो लाइब्रेरी आपकी लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके लाइब्रेरी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को जाके सब्सक्राइब करें, वीडियो को Like करें, शेयर करें, चैनल विजिट करें। आपको बहुत सारे सेंसर लाइब्रेरी मिल जाएंगे, बहुत सारे आर्डिनो रिलेटेड प्रोजेक्ट्स मिल जाएंगे, तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।